Rose tree दो चार और।
दोस्तों, इन्हें तो अब आप पहचानते ही होंगे, जिनकी तस्वीर ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा चौथी की पुस्तक आसपास के पाठ 26 से। यह है वहीदा प्रिज्म, जो कि भारतीय नौसेना में एक डॉक्टर का काम करती हैं। यह सबसे पहली महिला भी रह चुकी हैं जिन्होंने नौसेना में पूरी की पूरी परेड की कमान को संभाला था, जो कि नौसेना या भारतीय सेना में बहुत ही बड़ी बात मानी जाती है। दोस्तों, यह देखिए, यह तस्वीर जो है, इसमें आपको जो वहीदा प्रिज्म है, फौजी वहीदा है हमारी, वो सबसे आगे दिख रही होगी परेड की कमान संभालते हुए। तो दोस्तों, यह तो है एक परेड की तस्वीर। और परेड भारतीय सेना में कहाँ कहाँ होती है? नौसेना में नहीं, बल्कि हर सेना में होती है। और क्यों होती है? खास अवसरों पर, यानी on special occasions of the Indian Army. कई बार वैसे भी वहाँ पर परेड की जाती है, उनके कुछ खास अवसर होते हैं जिसके कारण से परेड होती है। पर क्या आपने इसके अलावा कहीं और परेड होते देखा है? ज़रा याद कीजिए, ज़रा यह तस्वीर देखिए। यह है गणतंत्र दिवस की ऑन रिपब्लिक डे। आपने अक्सर गणतंत्र दिवस की परेड शायद सामने से देखी हो या फिर आपने टीवी पर तो ज़रूर देखी होगी। तो इस दिन भी गणतंत्र दिवस पर भी सेना के लोग और उसके अलावा और लोग भी परेड निकालते हैं, स्कूल के बच्चे भी। तो यह जो होती है, यह भी होती है एक परेड, और इसमें भी बहुत से लोगों को एक साथ आगे बढ़ना होता है, जो भी उनको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, कमान दी जाती है उस पर। अब ज़रा यह देखिए, क्या आपने स्कूल में परेड होती देखी है? ज़रा याद कीजिए, क्या स्कूल में भी परेड होती थी? बिल्कुल, स्कूल में भी परेड होती है। सुबह के समय असेंबली के टाइम कई बार स्कूल में परेड होती है। इसके अलावा स्पोर्ट्स में कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं एनसीसी में जो कि परेड में हिस्सा लेते हैं। तो दोस्तों, हमने ये तीन जगहें तो देख ली, पर क्या आपने कभी परेड देखी है? Have you ever seen a parade? एक तो हमने देखी कहाँ पे परेड, भारतीय नौसेना की परेड। इसके अलावा यह देखिए 26 जनवरी की परेड, और हमने यह भी याद किया कि स्कूल में भी परेड जो है वो होती थी। क्या आपने इसके अलावा कहीं पर परेड होती देखी है? और ज़रा याद कीजिए कि परेड में किस तरह के जो कमान होती है, किस तरह के इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं वो दिए जाते हैं। जैसे कि बाएं मुड़, दाएं देख, इस तरह के काफ़ी सारे जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं, काफ़ी सारे जो कमान होती है वो दी जाती है, और जो उस कमान को संभाल रहा होता है, जैसे कि यहाँ पर अगर हम देखें तो भारतीय नौसेना में वहीदा प्रिज्म कमान को संभाल रही है, पूरी पलटन को संभाल रही हैं, तो वही यह सारी जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो देती हैं। तो क्या आपने भी कभी परेड में मिल रहे इंस्ट्रक्शंस को सुना है? क्या आपने भी कहीं पर परेड देखी है और क्यों?